अल्राइट, तो टोड़े वे श्राटिंग चैप्टर नुबर तुवल्फ यथि स्वाइल इरोजन एन कंजरवेशन ओके स्वाइल मिट्टी इरोजन मतलब खराब होना या उखड़ना या बरबाद होना और कंजरवेशन का मतलब होता है बचाना ठीक है तो स्वाइल का खरा अब होने से बचाना अब मत्टी खराब कैसे होता है ठीक है तो हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे इसमें एक सेकंड ओलईट, देखो क्या क्या पढ़ेंगे हैं मिलोग इंपोर्टेंस ऑफ सोयल, स्वाइल का महत्फ़व क्या है, फॉर मेशन ऑफ स्वाइल, स्वाइल किस तर सबसे अर्थ का जो सबसे उपर वाला लेयर है अर्थ का सबसे उपर वाला लेयर है उसे क्या बोलते हैं क्रश्ट क्या बोलते हैं क्रश्ट ठीक है तो उपर वाले क्रश्ट में जो सबसे उपर वाला लेयर है उसी को क्या बोलेंगे हम उसी सर्फेस को क्या बोलते हैं सॉयल बोलते हैं क्रश्ट का सबसे उपर वाला बहुत ही महतोपूर्ण है बहुत ही ज्यादा वैल्यू है नाचरल रिसोर्ट है और इत कंसिस्ट ओफ स्मॉल पारिटिकलश और ब्रोकेन बॉन्स ब्रोकेन बॉक्स डेट रीमेंज और प्लंट एंड इनिमेल्स बिनरेल्स होते हैं and some amounts of air and water होते है, minerals present in the soil give different colors to it इसमें क्या मिलेंगे soils में, broken rocks जो चटाने होते है जो पत्थर होते है, तूटे तूटे पत्थर कंकर वेगारा, ठीक है चोटे चोटे rocks तुमको मिलेंगे इसमें dead remains of plants जो पेल गिर जाते हैं तो मट्टी में ही समा जाते हैं पत्ते, ठीक है उसके पत्ते हो गया तने हो गया, and animals जो जानवरे मर जाते हैं तो मट्टी में ही दफन हो जाते हैं ठीक है, हड़ी हो गया, हड़ी भी होता है एक तरह से, minerals होता है उसमें बहुत सारे minerals होता है जो पेल को growth करने के लिए मदद करते है and some amount of air and water yes उसमें कुछ थोड़ा सा amount में air होते हैं हवा होते हैं हवा में बहुत सारा जो जिसे oxygen चाहिए उसको nitrogen चाहिए तो यह मौझूद होते हैं पानी जानते ही है minerals present in the soil gives different color soil का अलग-अलग color होता है लाल soil बताता है कि इसमें iron है ठीक है इसमें क्या है iron है black होते है कोई soil एकदम काले होते है वहाँ पे cotton का growth तुमको जादा मिलेगा तो अलग-अलग minerals अलग-अलग color देते हैं soils को ठीक है importance of soil soil का क्या महत्व है soil is essential for plant growth पौधों के लिए पेड़ों के लिए growth मंदद करता है soil ठीक है it is the home to various micro organisms and animals such as insects rabbits and earthworms घर है micro organisms का घर है micro मतलब छोटा organism मतलब कोई जीव मतलब छोटा जीव जैसे की छोटे छोटे कीडे में कोड़े जैसे insect होके चूटी होके कहां रहते मटी में रहते हैं बहुत सारे जो क्या बोलते हैं कीडे जो तुम देखते हो के ठंड में वेगरा जो लाइट्स वेगरा में तुहमते होता रहते हैं तो कहां साथ है उनका जो घर होता है अंदर ही होता है animals कुछ जानवर का घर अंदर होता है earthworm जानते हो जो पिल्लू टैप का होता होता है अर्थ वार्म ठीक है तो वो क्या होते हैं ये जमीन में ही रहते हैं ठीक है केचुवा जिसको बोलते हैं हिंदी में रैबिट्स जो खरगोश होते हैं जो खरगोश होते हैं वो जमीन में होल्स बना के रहते हैं ना इंसेक्ट साना कोई भी छोटव रड़ापर इंसेक्ट होता है तो वह भी कहा रहते हैं जमीन बेहते हैं सॉल के अंदर है इसलिए वो लोग व्यवाइब हो गया इसका डिफरेंट माइक्रोग्णिसम का एनिमल्स का इंसेट्स का रैबिट्स का और अर्थ-वाम्स का ओके ओके वी डेपेंड इट इस यूज़ फोर मेकिंग हाउज़ टॉइस पॉट्स एड्सक्टर और सॉइल का क्या है घर बनाने में काम आता है अभी तो सिमेंट का घर हो गया ना पहले मट्टी के घर होते थे अभी मट्टी का जो है बहुत सारा यूज होता है घर में किसे बनता है और अन्य चीज एड्सक्टर वी डेपेंड वी डेपेंड अपॉन स्वाल फूर फूड क्लोज मेडिसीन पेट्रोल मेटल्स फर्निचर सक्टर हम लोग स्वाल पर बहुत निरभार है खाना भी कहां साता है स्वाल से आता है हम लोग जो चावल वगारा धान का सब्सक्राइब कपड़े कॉटन से बनते कॉटन कहां से आता है तो पौधे से आते हैं कॉटन तो वह भी स्वाल से आते हैं मेडिसीन बहुत सारे हब्स तुलसी तो बेस्ट एक्जामपल है तो बहुत सारे मेडिसीन जो होता है कहां से बनते हैं तो बहुत सारे प्लांट से अब भी जो डेड और डिकेड प्लांट्स होते हैं वो नीचे अर्थ के जमीन में रह जाते हैं और वही फिर क्या बन जाते हैं तो यह फॉसिल फ्यूल यही बन जाता है ठीक है है मेटल्स तुमको अंदर ही मिलेगा फर्नीचर जो लकड़ी होता है पेड से ही बनता है तो पेड काना समें सॉल में रहता है तो यह सब तुमको स्वाइल से मिलेगा फॉर्मेशन ऑफ सोयल कैसे बना है सॉइल इस फॉर्मड वन रॉक्स ब्रेग डाउन इंट्व टाइनी पीसे मट्टी कैसे बनते हैं जब जो रॉक्स है जीसे यह रॉक तुमको दिख रहा है तो यह तूटे ठीक है नैचरल क्लाइमेटी से तूटे तो नैचरल बारिश हुआ तो बह गया ठीक है तो इस तरह से इसको क्या बोलते हैं वेदरिंग बोलते हैं तो एक पत्थर बड़ा से तूट रहा है बहुत सारा नैच्रल क्लाइमेट का वजह से जोसे कि गर्मी ओगया ठंडा बरसात हो गया कभी ठंडा हो रहा कभी गर्मी हो रहा है फिर जमन्द्धूप लगा उसका बारिश हो गया उसको फिर इदर से बैता गया थैक है तो उसको क्या बोलते हैं वेदरिंग बोलते हैं वेदरिंग ऑनाव की कारण यह बड़ा सा चटान है यह चोटे चोटे तकलों में बनते जाता है और यह लाश्ट में बहुत महीन बन जाते हैं और यही बन जाते है soil ठीक है, यही लाश्ट में क्या मन जाते है soil और जब बारिष होती है तो पानी इस तरह से इसमें जमने लगते हैं ठीक है, in cold weather this water freezes, expands इसमें पानी भर गया ठंड हुआ जमा और फिर क्या हुआ प्रेसर के साथ इसमें क्या हुआ फिर गर्मी ठंड होने के कारण यह फट जाता है ठीक है तो यह वेधरिंग बोलते हैं इसको ठीक है रोक्स तूड जाते हैं इस स्मॉलर पिसस अफ पूश्ट अगेंस्ट वन अनदर बाई स्टॉंग विट और फिर कभी कभी आंधी तूफान के वज़ासे कभी बारिज के वज़ासे फिर बहने लगते हैं या फिर उडने लगते हैं और एक दूसर टग राके और छोट चोटे होने लगते हैं अब लाश्ट फाइनरी क्या होते हैं चोटे-छोटे महीन होने के बाद फिर यही स्वाइल बन जाते हैं और यही जो और जो चोटे हो गए फिर पानी के साथ में बहके यह अलग-अलग जगह में जाके जम जाते हैं ठीक है अपर सर्फिस अर्थ का जो उपर वाला भाग में जम हो जाते हैं इसमें अगर मिक्स हो जाता है तो उसी को क्या बोलते हैं वह स्वाइल मिक्स कर गया और उसको फरटाइल बना दिया ठीक है मनलब यह जो ह्यूमस है यह मिक्स हो और पेड़ पौधों के लिए ग्रोथ के लिए अच्छा हो गया तो इसको बोलता है नाच्रिल फेनोमेना है layers of soil soils के परत्त क्या है there are three main layers of soil top soil sub soil bedrock top soil top मतलब जानते हो सबसे उपर वाला पाइट top soil sub soil सब मतलब होता है beach वाला पाइट तो beach वाला पाइट बीच वाला लेयर फिर होता bedrock bed मतलब होता है नीचे जमीन का नीचे में यह जो rocks तुमको देख रहा है यह सोया हुआ rocks तो इसे क्या बोले है bedrock ठीक है बड़े बड़े चाटान जब ड्रिलिंग बोरिंग होता है तो यह पत्थर से मनलब की फिर आने लगता है ठीक है यहीं से पानी निकलता तो में जो पानी का जो फ्रेस वाटर जो यहां पर तुम्हारा जमता है न तो यहीं पर भी जमता है ठीक है तो यहीं पर पानी जमा होता यहीं से फिर पानी हम लोग ऐक्स्ट्रैक्ट करते। करते हैं प्रेस वाटर टॉपसौइल is the uppermost layer of the soil it is soft and dark soft होते है, उपर वाला जो part है soft होते है और dark होते है and contains humus humus किसको बोले मरा हुआ, साड़ा हुआ, plants या फिर animals को बोलते है it is the best for plant growth plant growth plant को growth करने के लिए best होता है सबसे उपर top soil इसी में सब nutrients तुमको मिल जाएगा sub soil, beach वाला layer को of the soil, it consists of minerals such as iron and aluminium हम जानते हैं कि लोहा जो निकलता है जो minerals से निकलता है यही से निकलता है sub soil से निकलता है तो यह जो निकलता है तो यह पूरा एक लोहा नहीं निकलता है इसको छानने पड़ता है ठीक है, इसको purify करने पड़ता है ठीक है ऑर होता है यह और इसको बोलता है और यह बॉल होता है और इसके बारrak फिर यह प्रोसस होके फिर लोहा या फिर alumunium निकलते सहें यही से सब स्वाम सेrit कालता है it is rich in Humus and clay और हमें हाँ और हमें क्ले जो होते हैं इसमें छान पर होते हैं और बेट रोक बेट रोक सबसे नीचे वाला परत हो क्या बलते हैं यहां चेटाने होते हैं इस ऑरेंज और यहलो इन कलर को होते हैं बोरिंग होगा तब यह कलर का तुमको मत्टी तुमको बाहर निकलते वह दिखेगा ठीक है दिखेगा इस ओरेंज और यहलो इन कलर को एंड इस कॉइट डीप इंसाइड और और काफी नीचे ओते हैं ठीक है काफी नीचे ओते जमीन के composition of soils क्या है इसका commission क्या क्या से मिले होते हैं soil is made up of gravel gravel मतलब छोटे-छोटे जो पत्थर होता है sand होता है बालू और clay मिट्टी जो जो खासकर बरतन बगारा बनाने में या फिर पॉट्स बगारा बनाने में कामाता अकले water होते हैं ठीक है पानी होते हैं और humus humus का बारा बता रहे हैं कि dead plants और animals या सड़े कर ले animals और plants mix हो जाता है soil में तो क्या बहुत है humus बोलते हैं it also contains air, minerals, microorganisms, worms and insects हावा भी महजूद होते हैं minerals होते है, microorganisms, worms, insects भी होते है this living organism makes the soil loose and allow the movement of air which helps the growth plants को air भी चाहिए, तो कैसे होगा, तो soil को loose कर देते हैं soil को क्या करते है, loose कर देते हैं, ऐसे भी तुम अगर plants घर में लगाते हो ना तो soil को खुछ से loose करने परता अपने से, कोई भी metal से, तो यह काम कर देते हैं इंसेक्ट वगारा जो चोट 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 है रते हैं यह loose कर देता कि हवा अंदर जा सके और plant अच्छे से growth कर पाए ठीक है तो यह है part 1 वीडियो का next part में मिलते हैं and that's all for today, we'll meet in the next part till then God bless you all